बिस्मिल्लार रह्माले रहीम असलाम लेकूं विवर्स कैसे हैं आप सब लोग आज पिर हम एक मज़ेदार सभी के साथ हाजिर हैं आज हम आपको बनाना सिखाएंगे फ्रूट ट्राइफल चले आएं शुरू करते हैं विवर्स मैंने एक बर्तन में एक लिटर दूद हट किया है और इसे बॉइल आने तक हम पकने देंगे विवर्स दूद को बॉइल आने ही वाला है अब उस दूरेशन में हम कस्टर्ड का मिक्स्टर बना लेंगे मैंने 4 टेबल स्पून कस्टर्ड पाउडर लिया है इसमें मैं थोड़ा सा मिल्क एड करूँगी और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे कस्टर्ड पाउडर और दूद का मिक्स्टर अच्छी तरह मिक्स हो चुका है अब हम दूद की तरफ जाएंगे दूद को बॉइल आ चुका है अब हम इसमें 2 टेबल स्पून कंडेंस मिल्क एड करेंगे कंडेंस मिल्क ऑप्शनल है आप चाहें तो डाल लें चाहें तो ना डालें और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे इसी डूरेशन में हम 2-3 खाने के चमत चीनी एड करेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे ताके चीनी अच्छी तरह डिजॉल हो जाए विवर्स चीनी अच्छी तरह डिजॉल्व हो चुकी है इस डूरेशन में आप चाहें तो मीथा चेक कर सकते हैं और अपने पेस्ट के हिसाब से आप उसको सेट कर सकते हैं अब हमने जो कस्टर्ड और दूद का मिक्स्चर बनाया था अब हम इसमें आइस्ता आइस्ता वो एट करेंगे और साथ साथ इसको हिलाते जाएंगे ताके दूद में गुठनिया न बनें और इसे हलकी आँच पर पकाते रहेंगे ताके ये एक गाड़ा मिक्स्चर त्यार हो जाएंगे विवर्स कस्टर्ड फिक हो चुका है और ये बिल्कुल तयार है आप इसकी कंसिस्टंसी देख सकते हैं ना ये बहुत ज्यादा थिक है और ना ये बहुत ज्यादा पतला है अब हम चुला बन कर देंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे विवर्स अब हम कस्टर्ड की असेंब्लिंग स्टार्ट करेंगे सबसी पर लिए हम एक सर्विंग बाउल नेंगे और उसमें हम प्लेन केक की लिए रैट करेंगे आप हम इसमें कस्टर्ड की लिर रैट करें गे आप कस्टर्ड की लिए रैट करने थियर के बाद आप हम इसमें जलीज Apollo Candy करेंगे जेली के लिए एड़ करने के बार अब हम इसमें fresh fruits एड़ करेंगे मैंने apple और banana लिया है आपको जो fruit पसंद है आप अपनी पसंद का fruit भी इसमें एड़ कर सकते हैं साथ हम fruit cocktail add कर देंगे फ्रूट से एट करने के बाद अब हम कस्टड की एक और लेयर एट करेंगे फोड़ी से और जैली जैट करेंगे क्रीम से टॉपिंग करेंगे व्यूवर्ज मज़िदार फ्रूट ट्राइफल बिल्कुल तियार है अगर आपको मेरी ये वीडियो पसान दाती है तो इसे लाइक करें शेर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें जजाक अल्ला